चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन में लिखा find the potential difference V A minus V B, V A minus V B in the given या सोनी फिगर। वापस से वही किरचॉफ्स रूल का एप्लीकेशन है। सबसे पहले तुमको है ना किसी भी एक सेल से, क्या इस क्वेश्चन में E1 और E2 कुछ दिया है? नहीं, तो आपको E1 E2 इन सब के फॉर्मेट में ही आंसर लाना होगा। चलिए हम लोग क्या करते हैं ना, इस E1 से एक करंट निकला है I, ये I current इस R1 से होते हुए यहां तक पहुंचा। उसके बाद इसका दो भाग कर लीजिए, एक R3 से चला गया I1 और बचा हुआ current I minus I one ये E2 को पार किया, फिर R2 को पार किया और फिर B junction पे जाके नीचे से आने वाले करंट के साथ मिल गया, और जब दोनों को मिलाओगे तो करंट हो जाएगा I। ठीक है, A और B दो जंक्शन तो आपको दिखाई दे रहा है, लेफ्ट वाले जंक्शन को हम C लिख दिए और राइट वाले जंक्शन को हम D लिख दिए। अब आपका लूप रूल अप्लाई करना पड़ेगा। इन लूप मान लीजिए हम लोग चलते हैं ए बी सी ए पर, A B C A, A B C A, A से बी जाना, बी से सी जाना, सी से ए जाना। तो ए से बी जाओगे तो करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो, तो minus I one into R three, minus I one into R three. जब तुम बी से सी जा रहे हो, बी से सी जा रहे हो, फिगर देखते चलना, ओके। जब तुम बी से सी जा रहे हो तो बैटरी के निगेटिव से पॉजिटिव पे जा रहे हो तो लिखोगे प्लस ई वन। और फिर जब तुम सी से ए जा रहे हो तो करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो तो माइनस आई आर वन, और ये तीनों मिलके होगा जीरो। ठीक है, थोड़ा ये सोच रहे हैं कि हमको करंट निकालना है तो क्या करना है। एक मिनट, यहाँ पे करंट आई टू नहीं ना होगा, ये वाला करंट टू नहीं ना, ये करंट तो वन है ना, जो वन की तरफ लेफ्ट में चला गया वही है ना, ये वन। तो मेरे पास दो वेरिएबल है, so I need two equations. यहां से अगर तुम देखो, यहां से अगर तुम देखो तो जैसा हम इसको लिखने का कोशिश कर रहे हैं, क्या हम इसको E one is equals to I R one और plus I one R three लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, दिस इज इक्वेशन वन। अब आप इसी कंसेप्ट को अप्लाई करें इन लूप, दूसरा लूप चुन रहे हैं हम लोग A B D A, A B D A. A से चलो बी की तरफ तो करंट है माइनस, करंट के डायरेक्शन में minus I one into R three. फिर देखो बी से डी जब तुम चलोगे तो करंट के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हो, तो plus I minus I one multiplied with R two, B से डी में। और डी से ए में तुम ईएमएफ में निगेटिव से पॉजिटिव जा रहे हो, डी से बी, डी से ए माइनस से प्लस, तो plus E two and that equals to zero. तो यहां से ये वैल्यू हो गया minus I one R three plus I R two minus I one R two plus E two is equals to zero. थोड़ा और इसको सिंप्लीफाई करते हैं। ई टू को लेफ्ट में छोड़ दिए और बाकी सबको राइट में ले गए। राइट में ले जाते हुए अगर हम आई वन को कॉमन ले लें तो R two plus R three हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। और ये आई जब जाएगा तो minus I of R two हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। दिस इज इक्वेशन टू, ये आपका टू। अब हम लोगों को इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को सॉल्व करते हुए आगे का डाटा निकालना है, ठीक है। देखिए इक्वेशन टू है, हम एक बार और इक्वेशन वन लिख देते हैं, दोनों इक्वेशन को एक एक बार लिखते हैं, ठीक है। दोनों इक्वेशन को एक एक बार आपके सामने लिखते हैं। From equation one and two, equation one को देखो, I R one plus I one R three is equals to E M F one, और नीचे है हम लोग के पास minus I R two plus I one R two plus R three is equals to E two. अच्छा, दोनों में अगर हम आई को कैंसिल करना चाहें, आई को कैंसिल करना चाहें तो ऊपर वाले को are to से मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे वाले को आर वन से मल्टीप्लाई करेंगे, और फिर दोनों को जोड़ के, दोनों को जोड़ना है, ठीक है, दोनों को जोड़ के नीचे लिखते हैं। तो जब आप दोनों को जोड़ेंगे मल्टीप्लाई करने के बाद तो आई वाला टर्म कट जाएगा, बच जाएगा केवल I one वाला। तो I one are three पहले से था, are to से मल्टीप्लाई, और नीचे में I one R two plus R three था मल्टीप्लाइड आर वन, और राइट हैंड साइड में आया E one R two plus E two R one, ठीक है, ये आया। थोड़ा सा आगे बढ़ो, इसको सिंप्लीफाई करते चलो। आई वन को कॉमन ले लो, यहाँ आ गया R two R three plus इसमें आ गया है आर वन आर टू और plus R one R three, और यहाँ पे है आपके पास ई वन आर टू और plus E two R one, ये आया। आप अगर यहाँ से आई वन निकालना चाहें तो इस टर्म को ले जाके राइट हैंड साइड में डिवाइड कर लीजिए, E one R two plus E two R one divided by, एक साथ लिख देते हैं R one R two plus R one R three plus R two R three, ठीक है, ये तीन टर्म आ गए, ये मेरा आई वन है। अब आई वन को किसी भी इक्वेशन वन या टू में तुम रख लोगे ना तो तुमको आई मिल जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ हम छोड़ रहे हैं, इसको आप किसी भी इक्वेशन में रख लोगे तो आपको आई वन का वैल्यू, सॉरी आई का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है, कोई भी इक्वेशन यूज करोगे तो। देखो एक्चुअली मेरे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के पीछे का कारण क्या था ना, कि हमेशा से आप लोग को आदत होता है कि numerical डाटा रहेगा तब हम लोग, जैसे 10 वोल्ट 5 ओम ऐसे करके कोई numerical डाटा रहा तो बनता है। हम आपको समझा रहे हैं कि आपका अगर numerical डाटा रहता है ना तो बस ये कैलकुलेशन आसान होता है, कंसेप्ट तो वही है। तो बस आप ये सोचिए ना कि अगर मेरे पास numerical डाटा नहीं है, इस क्वेश्चन में यही सीखो, किरचॉफ्स रूल तो सीखो ही सीखो, लेकिन ये भी सीखो कि अगर E one, R one, E two, R two इस सब में अगर डाटा आंसर निकालना पड़े तो हड़बड़ाइए नहीं, बस जो काम आप जनरल करते हैं उसी को करते रहिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अभी हम आई वन निकाल दिए, आप इस आई वन को चाहे इक्वेशन वन में प्लेस कर दीजिए या इक्वेशन टू में प्लेस कर दीजिए, जो आपको अच्छा लगे वहां से आपको आई मिल जाएगा, ठीक है। बड़ा हो जाता है क्वेश्चंस लेकिन हार्ड नहीं होता है, लेंदी है, ठीक है, दो मिनट ज्यादा लगता है लेकिन बनता है आराम से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे, इसको सॉल्व कर लेना, आई खुद से निकाल लेना। अब देखो इस क्वेश्चन का अच्छा बात क्या है कि तुमको E1 का वैल्यू तीन वोल्ट, E2 का वैल्यू दो वोल्ट ऐसे करके क्वेश्चन में डाटा दिया हुआ है। R1, R2, R3 तीनों वन वन ओम दिया हुआ है। Find the potential difference between the point A और बी, ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। तो इस क्वेश्चन का अच्छा बात यही है कि हाँ भाई आपको सब चीज डाटा दिया हुआ है, ठीक है। अदरवाइज ये क्वेश्चन और पिछले क्वेश्चन में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है। वापस से हम सबसे पहले तो किरचॉफ्स का जंक्शन रूल लगाएं, लूप रूल लगाएं, वहां से इक्वेशन बनाएंगे और वही सॉल्व करेंगे।
E one लेना है हम लोगों को three volt, E two two volt, E one one volt. अच्छा, E वन लेना है थ्री वोल्ट, E टू लेना है टू वोल्ट और E थ्री लेना है वन वोल्ट, जबकि तीनों रेजिस्टेंस मेरा वन ओम, वन ओम और वन ओम रहेगा, ऐसा क्वेश्चन बताया। तो अभी हम क्या करने जा रहे हैं, जो लूप रूल आप पहले जंक्शन रूल लगाइए, पहले जंक्शन रूल। मान लीजिए यहां से निकलने वाला करंट है आई, तो I करंट यहां से पार करेगा, यहां तक पहुंचेगा I करंट। फिर उस करंट का एक हिस्सा I one चला गया है रजिस्टर टू में, ठीक है, और नीचे वाले हिस्से में बचा हुआ करंट आ गया है I माइनस आई वन। ये I minus I one resistor three से पार करता हुआ यहां तक पहुंचेगा, लेफ्ट हैंड साइड से I one आ रहा है, दोनों को ऐड कर दीजिएगा तो वापस से सेल में वही करंट I इंटर करेगा जो निकला था, ठीक है। जंक्शंस का नाम लिखो, हम ए और बी, कैपिटल ए और बी तो तुम देख रहे हो, हम स्मॉल ए और बी से स्टार्ट करते हैं। ए लिखे, यहाँ बी लिखे, ये जंक्शन मेरा सी है, इधर डी है, यहाँ पे ई है, और ये जंक्शन मेरा एफ की तरह काम करेगा, ठीक है। अब आप लगाएंगे लूप रूल, क्योंकि लूप रूल देखिए मेरे पास दो वेरिएबल है, आई और I one, तो हमको दो इक्वेशन चाहिए सॉल्व करने, ठीक है। हम अपना लूप रूल दो जगह लगाने वाले हैं। In loop A B E F A, A B E F A, A से बी तो कुछ नहीं है, लेकिन बी से जब तुम ई जा रहे हो तो करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो, तो minus I one into one, cell में प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हो तो माइनस टू, फिर ऊपर चले जाओ, सेल में निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहे हो प्लस थ्री, करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो minus I into R, that will be equals to zero. तो आपके पास हो गया minus I one plus one minus I is equals to zero. तो आप लिख सकते हो minus I one plus I is equals, sorry plus I नहीं, अच्छा प्लस ही कर देते या कॉमन ले लेते, और ये हो गया माइनस, दोनों तरफ माइनस माइनस कैंसिल हो गया। तो आप ऐसा समझो कि पहला इक्वेशन है I one plus I comes to be one, ये इक्वेशन वन है। अब आप इसी लूप रूल को नीचे वाले लूप के लिए लगाइए।
In loop B E D B C D E B, नीचे चलते B C D E B, तो बी से सी तक कुछ नहीं है, लेकिन सी से डी जाते हुए तुम करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो, तो minus of I minus I one into one, negative से पॉजिटिव से निगेटिव जा रहे हो माइनस वन वोल्ट, ऊपर जाओ देखो निगेटिव से पॉजिटिव जा रहे हो तो प्लस टू, और फिर करंट के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हो तो plus I one into one and that will be equals to zero, that will be equals to zero. तो ये वैल्यू हो गया minus I minus minus plus I one, यहाँ पे प्लस वन और plus I one is equals to zero, minus I plus two I one is equals to minus one. ये इक्वेशन टू है। अब अपना काम है इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को सॉल्व करके आई और आई वन निकालना। From equation one and two, equation one है मेरे पास I one plus I is equals to one, और इक्वेशन टू है मेरे पास minus I plus two I one is equals to minus one. यहां से तो थोड़ा आंसर मेरा अलग आ रहा है। ये दोनों जोड़ देंगे, three I one is equals to zero आ जाएगा, तो आई वन जीरो आ जाएगा। एक बार रीचेक कर ले, आई वन जीरो आ जाएगा, फिर मेरा आई वन जीरो आ जाएगा तो आई वन आ जाएगा। चलो देखते हैं। तो जैसे ही दोनों को ऐड करेंगे ना हम लोग, ऐड करते ही मेरा ये आई वाला टर्म कट जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड में थ्री आई वन आ जाएगा और राइट हैंड साइड में वन और माइनस वन ऐड किए तो ये, तो हमारे आई वन का वैल्यू आ गया जीरो। और अगर आई वन जीरो आ गया तो आप किसी भी इक्वेशन का सहारा ले लीजिए, किसी भी इक्वेशन का सहारा ले लीजिए, आपके आई का वैल्यू वन एम्पियर आएगा। तो करंट है आपका one ampere, I one, I I I है वन एम्पियर और आई वन है जीरो। लेकिन आपको तो इस क्वेश्चन में पोटेंशियल का डिफरेंस लिखना है, आपको इस क्वेश्चन में पोटेंशियल का डिफरेंस लिखना है ए से बी तक। तो अब आप ए से चल के बी तक जाइए, कोई भी रास्ते से चलिए, चलिए सीधा सीधा चल जाते, सीधा सीधा ए से बी तक पोटेंशियल का डिफरेंस लिखना है, तो सीधे सीधे मूव करते, क्लियर।
From A to B, start करो ए से, पोटेंशियल ए, करंट के डायरेक्शन में जाओ, एकदम सीधा चल रहे हैं, ठीक है। ए बी ई, कौन सा पाथ फॉलो कर रहे हैं, ए बी ई बी, ऐसा फॉलो कर रहे हैं। तो सीधे करंट के डायरेक्शन में गए तो minus I one into one ohm, और फिर सेल में देखो प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हैं तो minus two is equals to V B, तो वी ए ये zero minus two is equals to V B. तो अगर आप पोटेंशियल ए में से बी को माइनस कीजिएगा तो दो वोल्ट आएगा। ए और बी का पोटेंशियल डिफरेंस निकालिएगा, then answer will be two volt, answer will be two volt, ठीक है। तो ये चीज रहा। चलो ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, ऐसे बनाना है, क्लियर है। पोटेंशियल डिफरेंस कोई भी रास्ते से निकालोगे ना पोटेंशियल डिफरेंस, वो आना सेम ही है। तो थोड़ा सा लूप रूल और किरचॉफ्स का रूल उस पर ध्यान रखिए, क्योंकि क्वेश्चन इसका बहुत अच्छा होता है और आपको ऐसे ही लूप रूल और जंक्शन रूल यूज करना है, ठीक है, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपके पास question number twenty five. Find the current in the circuit, find the current in the three resistor shown in figure. आपको तीनों रजिस्टर में बारी बारी से करंट का वैल्यू निकालना है, ठीक है। आपको तीनों रजिस्टर में बारी बारी से करंट का वैल्यू निकालना है, ठीक है। एक मिनट जस्ट थोड़ा सेट कर लो। किरचॉफ्स रूल लगाइए। किरचॉफ्स रूल से कहीं भी है ना एक तरफ से करंट निकालना स्टार्ट करो। मान लो जैसे इस टू वोल्ट से, ये जो हम लोग का टू वोल्ट है, इससे आई करंट निकला। अगर इससे आई करंट निकला, सपोज इस टू वोल्ट से आई करंट निकला, ये आई करंट यहां जाके एक करंट I one में नीचे की तरफ वन ओम से चला गया। जो रिमेनिंग करंट है आई माइनस आई वन वो इसमें गया। फिर आई माइनस आई वन में से एक आई टू करंट इसमें चला गया, आई टू करंट। बचा हुआ करंट, बचा हुआ करंट कितना है तो I minus I one minus I two. ये सब करंट इधर से आया ऐसे घूमता हुआ। अब देखो ऊपर से आता हुआ आई टू जब इसके साथ मिलेगा तो क्या इसमें जाने वाला current I minus I one होगा? बिल्कुल होगा।
अब ये I माइनस आई वन इधर से आ रहा है और ऊपर से आ रहा I one. ये I one जब I माइनस आई वन के साथ मिलेगा तो क्या इसमें वापस से करंट I आ जाएगा, I करंट। और जितना हम करंट निकाले थे इस टू वोल्ट से उतना ही करंट I फाइनली उसमें इंटर किया। करंट को डिस्ट्रीब्यूट करना है और उस हिसाब से फिर आगे सोचना है, ठीक है। करंट को डिस्ट्रीब्यूट करना और सोचना है। अब यहाँ पे लगा लो, बिकॉज तुमको हर रजिस्टर से करंट निकालना था, तो अब आप है ना लूप रूल लगाइए। याद रखिएगा आपके पास तीन वेरिएबल है, एक आई है, एक आई वन है और एक आई टू है। तो आपको तीन इक्वेशन बना के उनको आपस में सॉल्व करना है, यही हम लोग का थीम रहेगा। लूप रूल अप्लाई करने के लिए जंक्शंस का नाम लिख रहे हैं, इसको ए लिख दिए, ये बी रहा, यहाँ सी है, ये डी है, यहाँ ई है, दिस इज एफ, आगे यहाँ पे जी है और ये एच है। अब आप एक लूप लेते हैं, suppose A B G H A, A B G H A, in loop A B G H A, A B G H A. A से बी देखो, निगेटिव से पॉजिटिव एंड पे जा रहे हो तो प्लस टू वोल्ट लिखोगे। बी से जी देखो, करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो तो minus I one into one ampere, one ohm. फिर जी से जब एच जा रहे हो, जी से जब एच जा रहे हो तो देखो प्लस से माइनस की तरफ जाओगे तो माइनस टू, और फिर करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो तो प्लस, सॉरी करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो तो माइनस, करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो तो minus, minus I into one is equals to zero. अब ये टू वोल्ट इस माइनस टू वोल्ट के साथ कैंसिल, इसका मतलब I one minus I is equals to zero. I one minus I equals to zero का मतलब हो गया कि आई जो है वो माइनस आई वन के बराबर है। चलो ये इक्वेशन बन रहा है। अब आप एक दूसरा लूप ले लें, हम लोग सपोज लूप पे बात करते हैं, इन लूप, एक सेकेंड लूप ले लो। इस बार B C F G B पे बात करो, B C F G B, B C F G B. तो बी से सी जा रहे हो प्लस टू, निगेटिव से पॉजिटिव, करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो तो minus I two into one ohm. फिर देखो पॉजिटिव से निगेटिव जा रहे हो माइनस टू, और फिर आप आ रहे हो करंट के रिवर्स डायरेक्शन में plus I one into one is equals to zero. वापस से अगर तुम ध्यान से देखोगे तो ये प्लस टू और माइनस टू कैंसिल, तो इस बार आपको मिला कि I one is equals to I one is equals to I two, I one और आई टू बराबर, ये दूसरा इक्वेशन है, सही है, ये दूसरा इक्वेशन है। अब यहाँ पे अगर तुम ध्यान से देखते हो तो तुम्हारा तीसरा लूप, थर्ड लूप, इन लूप, जो हम लोग का लूप है कौन सा है, जो सबसे लेफ्ट वाला लूप होगा उसके बारे में हम लोग सोच रहे हैं, ठीक है। जो हम लोग का लेफ्ट वाला लूप है, लेफ्ट में कौन है, C D E F, C D E F C, C D E F C, थोड़ा छोटा कर दे ताकि दिखते रहे। हाँ, C D E F C, चलो इस पे बात करते हैं। तो सी से डी में हम लोग के पास आया तो आया प्लस टू वोल्ट। फिर देखो ई से एफ जा रहे हैं तो माइनस टू वोल्ट, और फिर करंट के रिवर्स डायरेक्शन में जा रहे हैं, करंट के रिवर्स डायरेक्शन में जा रहे हैं तो plus I two into one is equal to zero. अब देखो ये प्लस टू और माइनस टू कट गया, तो यहां से तुमको मिला I two is equal to zero. अच्छा, अगर आई टू का वैल्यू जीरो है, अगर आई टू का वैल्यू जीरो है तो इक्वेशन टू से, जो टू था इक्वेशन, वहां से आई वन भी जीरो होगा। सो I one also zero. और अगर आई वन जीरो है तो आप अगर इक्वेशन वन का सहारा लेंगे तो आई भी जीरो, मतलब तीनों करंट जीरो है, एंड जो तीसरा करंट आई है वो भी जीरो है। तो बारी बारी से आपको किरचॉफ्स के लूप रूल से पता चला कि हाँ भाई तीनों करंट बारी बारी से जीरो होगा। लेकिन अगर आप ट्रिक से बनाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि सर थोड़ा सा इसमें कुछ ट्रिक बताइए, तो देखिए जरा ध्यान से देखिए, हम तो इस तरह से बना के आपको दिखा दिए कि हाँ जो हम आगे बताने जा रहे हैं वो कैसे काम करेगा। देखो जरा गौर से, इस पूरे सर्किट को अगर तुम ध्यान से देखोगे तो एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो जो बैटरी जुड़ा है उनके पोलैरिटी को मैच कराइए, तो जितना छह वोल्ट प्लस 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 तीन का पोलैरिटी पॉजिटिव पोलैरिटी लेफ्ट है, जो क्लॉकवाइज करंट घुमाना चाहता है तो तीन एंटी क्लॉकवाइज करंट घुमाना चाहता है, दोनों का इक्वल मैग्नीट्यूड है ईएमएफ का, तो हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा और net EMF of this circuit is zero. अब अगर कोई देखे तो सी और एफ पॉइंट को देखो, सी और एफ पॉइंट को गौर से देखो, क्या वो इक्वल पोटेंशियल वाला पॉइंट है सी और एफ? अगर सी और एफ इक्वल पोटेंशियल वाला पॉइंट है तो उनके बीच आप कोई भी रजिस्टर जोड़ दीजिएगा, उससे फ्लो करने वाले करंट का वैल्यू जीरो होगा। सिमिलरली अगर आप ध्यान से देख रहे हैं, सिमिलरली अगर आप ध्यान से देख रहे हैं और सर्किट के सिमेट्री को ध्यान में रखिए, तो बी और जी पॉइंट का भी पोटेंशियल है ना आपस में सेम है, और ए और एच पॉइंट का भी पोटेंशियल आपस में सेम है। तो सेम पोटेंशियल्स के बीच अगर आप सेल्स इस तरह से रजिस्टर को कनेक्ट करेंगे तो उसका net net current through that resistor is zero ही आएगा। बाकी आपके पास किरचॉफ्स का लूप रूल है, जंक्शन रूल है, इसके हेल्प से आप सब चीज को वेरीफाई करके भी देख सकते हैं जैसा कि किस केस में हुआ, ठीक है। चलो थोड़ा नेक्स्ट क्वेश्चन।
Find the equivalent resistance of the circuit shown in figure between the point A and B. Each resistor has a resistance R. देखो जब भी इस तरह का कोई क्वेश्चन रहे ना तो आप उसको सिमेट्री से बनाने का कोशिश करें। सबसे पहले सर्किट को देखिए, क्या ये सिमेट्रिकल है? क्या आपके नजर में, क्या आपके देखने से ही पता चल रहा है कि एक ऐसा लाइन इस सर्किट में है कि लेफ्ट वाला पार्ट और राइट वाला पार्ट, मतलब एबी के अक्रॉस में कोई एक ऐसा पॉइंट हमको दिख रहा है, एबी के अक्रॉस में हमको ऐसा कोई एक पॉइंट दिख रहा है कि लेफ्ट वाला हाफ और राइट वाला हाफ दोनों एक दूसरे का मिरर इमेज हो जाए, लेफ्ट वाला हाफ और राइट वाला हाफ दोनों एक दूसरे का मिरर इमेज हो जाए, ऐसा सर्किट सिमेट्रिकल सर्किट कहलाता है। और मेन प्रॉब्लम हम आपको बताते हैं कि इस, इस तरह के सर्किट का मेन प्रॉब्लम कहाँ है। इस तरह के सर्किट का मेन प्रॉब्लम ये जंक्शन होता है। ये जंक्शन ही आपको परेशान कर रहा है कि कौन किससे जुड़ा है, यहाँ कुछ पता नहीं चल पा रहा है, यहाँ कौन पता नहीं चल पा रहा वायर कौन किससे जुड़ा है। तो करंट इलेक्ट्रिसिटी में इन तरह के इक्वेशन को, ऐसे सर्किट्स को सॉल्व करने के लिए कहा गया है कि आप, आप सिमेट्री का कंसेप्ट सहारा लें। मतलब क्या करना है कि जो मेरा लेफ्ट हैंड है और जो मेरा राइट हैंड है, इन दोनों के बीच एक लाइन ऑफ सिमेट्री है। आपको क्या करना है, इन दोनों को एक दूसरे के ऊपर फोल्ड करना है, मतलब एक हाफ को दूसरे हाफ के ऊपर फोल्ड करना है। फोल्ड करना है मतलब आधा कॉपी के बीच से है ना, जो हम ग्रीन लाइन खींच के रखे हैं ना, उसको है ना आप बीच से ऐसे फोल्ड कीजिए। जब आप ऐसे फोल्ड कीजिएगा तो आप देखिएगा कि कुछ रजिस्टर एक दूसरे के ऊपर जा रहा है। जैसे आप यहीं पे फोल्ड कीजिएगा ना तो आप देख पाएंगे कि ये वाला रजिस्टर फोल्ड होके जस्ट इसके ऊपर जा रहा है, ये वाला रजिस्टर फोल्ड होके इसके ऊपर जा रहा है, और ये वाला रजिस्टर को जब आप फोल्ड कीजिएगा तो ये इसके ऊपर जाएगा। जो रजिस्टर फोल्ड होने के बाद जिसके ऊपर गया उनमें करंट सेम होगा। करंट सेम होने का मतलब है कि वो सीरीज में होगा। तो आप इस सर्किट को कुछ ऐसे बनाएं, हम थोड़ा नाम लिख दें, वन है, यहाँ टू है, एक मिनट जस्ट। तो देखो जैसे हम रजिस्टर का नाम लिख रहे हैं, वन टू है, ये थ्री है मान लो, इधर है फोर, ये फाइव है, ये मान लो हम लोग के पास है फाइव नंबर, ये सिक्स है, इधर मान लो सेवन है, ये एट है, ये नाइन है, ये टेन है, ये इलेवन है, ये ट्वेल्व है। बारह रजिस्टर है आपके पास। आपको क्या करना है, इसको फोल्ड करना है। जब आप इसको फोल्ड करेंगे, जब हम लोग इसको इसके ऊपर सुपरइम्पोज करेंगे ना, तो ये सर्किट कुछ इस तरह का बन जाएगा। थोड़ा देखो, थोड़ा बनाने में दिक्कत हो रहा हमको, हम इसको सोच समझ के बनाते हैं। चलो हम लाइन खींच खींच के बनाते हैं।
ये रहेगा, फिर से ये रहेगा दूसरा रजिस्टर, उसके बाद यहाँ से रहेगा एक तीसरा रजिस्टर, ये रहेगा हम लोगों का चौथा रजिस्टर, यहाँ से यहाँ रहेगा एक पांचवा रजिस्टर, यहाँ से इधर रहेगा एक छठा रजिस्टर, फिर इस पे हम लोगों का दो रजिस्टर रहेगा, ठीक है। और बाकी रजिस्टर्स है ना, हम थोड़ा अधूरा बना के छोड़ते हैं, एक इधर, एक इधर, एक इधर और एक यहाँ। थोड़ा समझना इसको, ठीक है। इधर हम लोग का पॉइंट ए है, इधर पे पॉइंट बी है। देखो इस ब्रांच में एक रजिस्टर है, यहां भी एक रजिस्टर है, यहां भी एक रजिस्टर है, ये भी एक रजिस्टर है, ये भी एक रजिस्टर है, यहां भी एक रजिस्टर है, यहां भी एक रजिस्टर है, यहां भी एक रजिस्टर है, ये भी एक रजिस्टर है, यहां एक रजिस्टर है, ये एक रजिस्टर है और यहां भी एक रजिस्टर है। करेक्ट, सही है। अब देखो जब ये जंक्शन तुम खोलोगे ना तो ये और ये मतलब ग्यारह और बारह नंबर आपस में सीरीज में होगा, तो ग्यारह और बारह को सीरीज में करने के लिए जंक्शन इधर से ऐसे खुलेगा, और जो सात और आठ नंबर है वो आपस में सीरीज में होगा, तो सात और आठ के लिए ये नीचे में ऐसे मिलेगा, ठीक है। और नौ और दस, देखो ये था ग्यारह और बारह जो सीरीज में करना था, ये था सात और आठ जिसको आपको सीरीज में करना था, और ये था आपका नौ नंबर का रजिस्टर और ये था दस नंबर का रजिस्टर जिसको आपको सीरीज में करना था। एक बार अगर आप इतना काम कर लिए तो अब आपके पास लगभग आपका आंसर दिखने लगता है। गौर से देखिएगा तो ग्यारह और बारह नंबर के साथ ग्यारह और बारह आपस में सीरीज में है, उसके साथ टू किसमें है, पैरेलल में। उसके बाद अगर आप चलेंगे तो एक नंबर और तीन नंबर उसके साथ सीरीज में होगा, सॉल्व कर दीजिएगा, ऊपर वाला लाइन सॉल्व हो जाएगा। इसी तरह बीच वाले लाइन में नौ और दस आपस में सीरीज में है। अब तुम नीचे आओगे तो सात और आठ सीरीज में होगा, उसके साथ ये पांच नंबर पैरेलल में, और फिर हम लोगों के पास इधर एक चार नंबर है और लेफ्ट हैंड साइड में एक छह नंबर है, वो आपस में फाइनली सीरीज में होगा। तो सर्किट इस तरह से जब भी सिमेट्री में रहे ना, आपको ऐसे बनाना पड़ता है, बीच में एक लाइन ऑफ सिमेट्री खींचना पड़ता है। हम लोग इसको बोल रहे हैं लाइन ऑफ सिमेट्री। ये है हम लोगों का लाइन ऑफ सिमेट्री, पहले आप एक लाइन ऑफ सिमेट्री खींचिएगा, उस लाइन ऑफ सिमेट्री के अक्रॉस में जंक्शन को खोलना पड़ता है। जंक्शन जो बीच में दिख रहा है वही आपको मेन परेशान करता है कि कौन सीरीज कौन पैरेलल है। उस जंक्शन को खोलिए, जब जंक्शन खोलिएगा तो सर्किट कुछ इस तरह का बन जाएगा। उसके बाद फिर आगे अपना सीरीज पैरेलल कीजिए, ठीक है। बहुत बढ़िया, आगे बढ़िए। Next question, question number 27। Consider the circuit shown in figure. The current in the circuit, the potential drop across the 5 ohm resistor, the potential drop across the 10 ohm resistor. D, the answer of part A, B and C with reference to the figure. This. हम लोग एक फिगर पे बना लेंगे। E nine, E nineteen A और बी आपके लिए हम छोड़ दिए हैं, तो वो आप खुद से है ना बुक से देख के कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए इस सर्किट में एकदम सिंपल तरीके से तुम किरचॉफ्स के लूप रूल के हिसाब से अपना काम कर लो। मान लेते हैं कि यहाँ पे करंट आई निकला, वो आई करंट इस सर्किट में ऐसे घूम रहा है, I करंट। अब आप यहाँ लगा दीजिए लूप रूल, तुरंत आंसर आ जाएगा। जब आप लूप रूल लगाएं, मान लीजिए आप ए से चल के बी तक गए, बी के बाद सी गए और सी के बाद डी आए और फिर आए। लूप रूल कौन सा loop? A B C D A, A B C D A. तो ए से जब हम लोग बी की तरफ जाएंगे तो निगेटिव से पॉजिटिव जा रहे हैं तो प्लस सिक्स, करंट के डायरेक्शन में जा रहे हैं तो माइनस आई आर, फिर निगेटिव से पॉजिटिव जा रहे हैं तो प्लस ट्वेल्व, और फिर करंट के डायरेक्शन में जा रहे हैं तो minus I R, and that all equals to zero. तो आपके पास मिला 18 वोल्ट और माइनस फिफ्टीन आई, तो आपके आई का वैल्यू हो गया 18 बाई फिफ्टीन एम्पियर। आपके आई का वैल्यू हो गया 18 बाई फिफ्टीन एम्पियर। अब एक बार आई मिल गया तो अब हर क्वेश्चन का आंसर देना स्टार्ट करो। पहला है current in the circuit, A हो गया। B the potential drop across 5 ohm resistor. तो अगर बी क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, पोटेंशियल ड्रॉप निकालिएगा 5 ओम रेजिस्टर का, तो सीधा आई इंटू रेजिस्टेंस करो, तो ये हो गया 18 बाई फिफ्टीन इंटू फाइव, पांच से एक कट गया नीचे, ऊपर आ गया छह, सिक्स वोल्ट। 5 ओम के अक्रॉस का पोटेंशियल ड्रॉप है 6 वोल्ट, ठीक है। ऐसे ही करके आप सारा क्वेश्चन बना सकते हैं, बस हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Twelve wires each having equal resistance are joined to form a cube as shown in figure. Find the equivalent resistance between the diagonally opposite points A and F. याद कीजिए ऐसा कैपेसिटर में क्वेश्चन हम आपको कराएँ कैपेसिटर में। अब यहाँ आ गया रजिस्टर का बारी, रजिस्टर का बारी, ठीक है। चलिए थोड़ा इस सर्किट को बड़ा कर लेते हैं और फिर चीजों को समझते हैं। ये कैपेसिटर वाला याद है? कैपेसिटर वाला हम लोग कर रखे थे, इसी तरह का था बारह। अभी क्या करना है ना कि तुमको हर ब्रांच के ऊपर एक रजिस्टर एज्यूम कर लेना है। हर ब्रांच एक रजिस्टर है, हर एक एक एज एक रजिस्टर है, सही है। चलो हम लोग इसमें क्या सीखे थे कि आपको जिस पॉइंट से चलना है, <clears throat> जैसे ए से चलना है और ए से चल के तुमको फाइनली है ना एफ तक पहुँचना है। जब तुम ए से चल के एफ तक जाने का कोशिश करोगे, they are body diagonal of the cube, तो ए से आगे निकलोगे ना तो तुमको तीन जंक्शन मिलेगा। कौन कौन सा जंक्शन मिलेगा? हम चलो रेड बदल लेते हैं, हाँ, तो आपको मिलेगा बी मिलेगा, आपको मिलेगा डी मिलेगा और आपको मिलेगा एच। आपको मिलेगा बी, डी और एच, ये तीन चीज आपको मिलेगा। अगर आप बी, डी और एच से एफ तक का दूरी देखोगे, दूरी मतलब कैपेसिटर्स के साथ दूरी नापा जाता है, तो बी से लेके एफ तक कम से कम दो रजिस्टर, कैपेसिटर नहीं बोलेंगे अब रजिस्टर बोल रहे हैं, तो बी से लेके एफ तक कम से कम दो रजिस्टर तुम्हारे पाथ में जरूर आएगा। डी से एफ तक, डी से लेके एफ तक उसमें भी दो रजिस्टर पाथ में आएगा, और एच से लेके एफ तक भी किसी रास्ते से जाओगे, छोटा रास्ता चुनना है, उसमें भी दो रजिस्टर आएगा। इसका मतलब यह है कि बी पॉइंट, डी पॉइंट और एच पॉइंट एक जैसा पॉइंट्स है, बी, डी और एच। बी से आगे बढ़ोगे तो सी पहुंचोगे, डी से आगे बढ़ोगे तो जी पहुंचोगे, और एच से आगे बढ़ोगे तो ई पहुंचोगे। अब तुम्हारा अगला बात सी, ई और जी को लेके होगा। सी से एफ तक का दूरी एक रजिस्टर का है, अच्छे से देख लो, सी से एफ तक का दूरी ये वाला रजिस्टर है, ई से एफ तक का दूरी भी एक रजिस्टर का है, ये वाला है, और जी से एफ तक का दूरी भी एक रजिस्टर का है। तो भले तुमको सी, ई और जी अलग अलग दिखे, लेकिन सी, ई और जी ये तीनों है ना एक जैसा पॉइंट है, एक जैसा पॉइंट है। ठीक है, आइए थोड़ा आगे, रजिस्टर्स को जोड़ना स्टार्ट कीजिए। ए से बी के बीच एक रजिस्टर, ये वाला, ए से डी के बीच एक रजिस्टर, ए से एच के बीच एक रजिस्टर हो गया। अब बी से सी के बीच एक रजिस्टर, बी से ई के बीच एक रजिस्टर, ई से सॉरी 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 बी हो गया ना, अब कौन, डी, डी से सी के बीच एक रजिस्टर, डी और सी के बीच एक रजिस्टर, डी और जी के बीच एक रजिस्टर, डी और जी के बीच एक रजिस्टर, कौन बच गया अब, एच, एच और ई के बीच एक रजिस्टर, एच और ई के बीच एक रजिस्टर, एच और जी के बीच एक रजिस्टर, एच और जी के बीच एक रजिस्टर। ठीक है, अब आइए सी और एफ के बीच एक रजिस्टर, जी और एफ के बीच एक रजिस्टर और ई और एफ के बीच एक रजिस्टर। ये रहा तुम्हारे पास बारह रजिस्टर्स। तो अगर आप ए से आगे बढ़ोगे तो तीन रजिस्टर का पैरेलल, फिर आपको छह रजिस्टर का पैरेलल और फिर आपको तीन रजिस्टर का पैरेलल मिलेगा, तब आप एफ पहुंचोगे। तो पैरेलल है अगर तो रेजिस्टेंस हो जाएगा हम लोगों का आर बाई थ्री, यहाँ हो गया आर बाई सिक्स और फिर यहाँ हो गया आर बाई थ्री। अब ये तीनों सीरीज में है, तो तीनों अगर सीरीज में है तो तुम्हारे लिए आर इक्विवेलेंट का वैल्यू हो गया R by three plus R by six plus R by three. नीचे देख लो सिक्स है, ऊपर देखो टू आर होगा, फिर एक आर होगा और फिर एक टू आर होगा, और ये तुम्हारा चलेगा ऐसा, this will be equals to five R by six. ये रहा तुम्हारा R equivalent, five R by six, ये तुम्हारा आर इक्विवेलेंट। तो कभी भी अगर बॉडी डायगोनल के अक्रॉस में सोचोगे ना तो फाइव आर बाई सिक्स आता है। आपको याद है कैपेसिटर्स में कितना आया था, सिक्स सी बाई फाइव।
कैपेसिटर जब आपके पास इस तरह से था तो हमारे पास जो वैल्यू आया था वो था हम लोग का six C by five, six C by five, okay. तो बिकॉज वहां पे सीरीज ऑफ पैरेलल उल्टा होता है ना, और यहाँ रजिस्टर में है कि फाइव आर बाई सिक्स, तो ये बॉडी डायगोनल के अक्रॉस में ये डाटा सब है ना, दिमाग रखिए। और अगर हो सके तो और भी बाकी सारा चीज याद कीजिए, वो सब आपको खुद से करना चाहिए। तो सर्किट को बनाने का, इस तरह के सर्किट को सॉल्व करने का सिंपल फॉर्मेट आपके सामने रखा हुआ है, ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, next question. Find the equivalent resistance of the network shown in figure between point A and B. A और बी के बीच हम लोग को करना है, ए और बी के बीच। देखिए वैसे तो हर सर्किट अपने आप में देखने लायक है, लेकिन हम आपको इसमें कुछ ट्रिक समझाते चल रहे हैं, पहले देखते चलिए। सबसे पहले हम सी और डी को, सी और ई को लेते हैं, सी और ई को। देखो ये पॉइंट ए है, चलो बड़ा बड़ा करके देखते हैं। सी पे देखो, ए और बी को गौर से देखो, आप देख पाओगे इधर आर वन है, इधर are to है, यहाँ आर थ्री है, यहाँ आर फोर है, और ये दोनों आर एक तरह से आर फाइव है, आर और आर सीरीज है टू आर. तो क्या मेरा R one by R two, अभी आप चेक कर लो, R one by R two क्या R three by R four के बराबर आ रहा है? आ रहा ना। तो आप यहां वाला रजिस्टर को यूजलेस मान के हटा सकते, और जब आप इसको यूजलेस मान के हटा दीजिएगा तो R1 और R2 हो जाएगा। देखिए ये व्हीटस्टोन ब्रिज हो गया, ये R1 और R2 हो गया सीरीज में, नीचे R3 और R4 हो गया सीरीज में। हर एक रजिस्टर का वैल्यू R लेना है आपको, आराम से सॉल्व कीजिए, आंसर आ जाएगा। ऊपर दोनों सीरीज में, नीचे दोनों सीरीज में, बाद में पैरेलल। तो यहाँ आपको व्हीटस्टोन ब्रिज सर्किट के कंसेप्ट से चलना था। इवन अगर आप ये ई नंबर भी देखते हैं तो ये भी व्हीटस्टोन ब्रिज है। ये वाला जो रजिस्टर है वो खुल के हटने वाला है, ठीक है, ये हटने वाला है। रीजन है कि ये R1 है, ये R2, ये रहा आपका R3 और ये रहा आपका R4। तो ऑब्वियसली R1 by R2 जो है वो R3 by R4 के बराबर है, तो ये बीच वाला R खुल के हट जाएगा। उसके बाद फिर है ना आप इसको सॉल्व कर दो, वही व्हीटस्टोन ब्रिज सर्किट का कंसेप्ट है, व्हीटस्टोन ब्रिज सर्किट का कंसेप्ट है, चलेगा।
अब देखिए, मान लीजिए डी सॉल्व करना है, तो इस तरह के सर्किट में आपको ए पॉइंट चुन लेना है और बी पॉइंट चुन लेना है। ये डी के लिए हम बता रहे हैं। हाँ, गौर करो, ये मेरा रजिस्टर वन है, ये मेरा रजिस्टर, बाद में सब आर पुट कर लेंगे, लेकिन अभी नाम दे देने से समझाना आसान होता है, समझना आसान होता है। आप लोग सबको ध्यान से देखिएगा, क्या ए पॉइंट से हर रजिस्टर का एक एक एंड कनेक्टेड है? आर वन का, आर टू का, आर थ्री का, सबका एक एक एंड देखो ए से कनेक्टेड है। तो तुम यहां से चार रजिस्टर बनाओगे और उन चार रजिस्टर का एक एंड तुम ए से कनेक्ट करोगे। आर वन का एक एंड, आर टू का एक एंड, आर थ्री का और आर फोर का, इन चारों का एक एक एंड हम लोग है ना ए से कनेक्ट कर दिए। अब हर रजिस्टर का सेकेंड एंड पे गौर करो, क्या वो बी से कनेक्टेड है? क्या आर टू का भी सेकेंड एंड बी से कनेक्टेड है? आर थ्री का भी सेकेंड एंड बी से कनेक्टेड है? आर फोर का भी सेकेंड एंड बी से कनेक्टेड है? बिल्कुल, चारों का चारों बारी बारी से ऐसे बी से कनेक्टेड है। तो ए और बी के बीच अगर तुम देखोगे ना तो ये चारों रजिस्टर आपस में पैरेलल में है, ऑल आर इन पैरेलल, ये चारों का चारों पैरेलल में है। पैरेलल सोचो, सॉल्व करो, आंसर आ जाएगा आर बाई फोर, आंसर आ जाएगा आर बाई फोर। ठीक है, थोड़ा और ऊपर आओ, गौर करो, थोड़ा इस सर्किट के लिए बात कर रहे हैं। ये तुम अगर ध्यान से देखोगे तो ये मान लो मेरा आर वन है, ये are to है, ये आर थ्री है, ये आर फोर है। यहाँ पे अगर तुमको इसको सॉल्व करना है तो तुम फिर से एक पॉइंट ए ले लो और एक पॉइंट बी ले लो। तुमको आर वन का एक एंड ए से जुड़ा हुआ दिखेगा। और बहुत इंटरेस्टिंग अगर तुम देखोगे तो आर टू, आर थ्री और आर फोर इन तीनों का एक एक एंड बी से जुड़ा हुआ दिखेगा। तो बी से तुमको तीन रजिस्टर जुड़ा हुआ दिखेगा। कौन कौन जुड़ा हुआ दिख रहा है? आर टू, आर थ्री और आर फोर. और इन तीनों का जो दूसरा एंड है ना वो ए से जुड़ा हुआ है। ए नहीं, ए नहीं, गलत बोल दिया, आर वन से जुड़ा हुआ है। इन देखो, ये वाला जो एंड है आर टू का वो बी से जुड़ा हुआ है, ये वाला जो एंड है वो भी बी से जुड़ा हुआ है, ये वाला एंड है वो भी बी से जुड़ा, लेकिन जो दूसरा एंड है ये, ये तीनों एंड वो पॉइंट है ना तुम्हारे आर वन के एक एंड से जुड़ा हुआ है। तो आप देख पा रहे हैं नीचे वाले सर्किट पे ध्यान लगाइए, आर टू, आर थ्री और आर फोर ये आपस में पैरेलल है, और जब पैरेलल सॉल्व कर लोगे तो आर वन उसके साथ सीरीज है। ठीक है, और ये वाला हम आपको खुद से बना।